बहुत खा लिया नमकीन, चटपटा, मसालेदार, बस अब कुछ हो जाए मीठा। तो चलिए बनाते हैं आज कुछ मीठी मीठी स्वीट स्वीट रेसिपी। तो आज मैं बनाने वाली हूँ मावा और तिल के लड्डू। मैंने आधा किलो ये मावा ले लिया है और ये मैंने लिए हैं तिल। ये लगभग आधा किलो के बराबर ही तिल होंगे। तो तिल को मैं ड्राई रोस्ट कर लेती हूँ। तो देखिए हम पैन में तिल को डाल देंगे और स्लो गैस पे हम तिल को अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो अभी देखिए इसको हम लगातार चलाते हुए भूनते जाएंगे, बिल्कुल भी हमें तिल को जलाना नहीं है। बस जब अच्छे से खुशबू आने लग जाए और हमारे तिल थोड़े से फूल कर बड़े हो जाएं, देखिए तिल में गोल्डन कलर आने लगा है, तो बस हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। तिल को हम सारे तिल को अच्छे से भून के निकाल लेंगे प्लेट में। तो ये हमने प्लेट में तिल को निकाल लिया है। इसका हम क्या करेंगे ना गाइस, आधे तिल हम मिक्सी के जार में डालकर ग्राइंड कर लेंगे और आधे तिल को हम वैसे ही डालेंगे। तो देखिए मैंने अब मावे को उसमें कढ़ाई में लेकर स्लो गैस पे मैं मावे को अच्छे से भून लूँगी। तो हमें स्लो गैस पे ही मावे को भून लेना है। तो देखिए जब मावा हमारा गर्म होने लग जाएगा तो ये अपना घी छोड़ने लगेगा। तो ये देखिए पतला पतला हो गया है। सिर्फ पाँच मिनट के लिए हमें मावे को अच्छे से भून लेना है, इसको बिल्कुल भी जलाना नहीं है। लगातार चलाते हुए इसको भून लेना है। और परात में देखिए मैंने निकाल लिया है मावा। मावा जब हमारा थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब इसमें हम बाकी के सामान मिलाएंगे। तो देखिए मैं क्या कर रही हूँ, आधे तिल को मैंने ग्राइंड कर लिया और आधे तिल इसमें ऐसे ही डालूंगी मैं। तो देखिए मैंने आधे तिल को ग्राइंड करके इसका दरदरा सा पेस्ट बना लिया है और मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और आधे तिल जो हैं बचे हुए वो मैं ऐसे ही डाल दूँगी, जिससे कि हमारे तिल दिखने में भी अच्छे लगे। तिल जब दिखेंगे तो हमारे लड्डू बहुत ही अच्छे लगेंगे देखने में। और ये मैंने लिया है थोड़ा सा आधी कटोरी, इसमें मैंने बूरा डाला है। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा मीठा भी इसमें आप डाल सकते हैं। तो जो बूरा होता है मैंने बूरा को छान के डाला है। जो बूरे में अगर गुठलियाँ वगैरह हों तो इससे छानने से सारी गुठलियाँ निकल जाती हैं। तो ये देखिए हमारा मिक्सचर बन के हो गया है तैयार। अब हम हाथों में लेंगे थोड़ा थोड़ा मिक्सचर और बस गोलियाँ बनाते जाएंगे और हमारे हो जाएंगे लड्डू तैयार। तो ये देखिए हमारे सुंदर सुंदर लड्डू बन के होने वाले हैं तैयार। ये फर्स्ट लड्डू हमारा गणेश जी को हम अर्पण कर देंगे। तो ये मैंने गणेश जी के लिए निकाल दिया था लड्डू पहले और ये बाकी के मैं सर्विंग प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो लीजिए हमारे सुपर टेस्टी डिलीशियस मावा और तिल के लड्डू बनकर हो गए हैं तैयार। सिर्फ 10 मिनट में ये लड्डू बनके तैयार हो जाते हैं। आप भी ये रेसिपी बनाइए और सबको लड्डू खिलाइए। तो खाओ पियो नाचे गाओ मज़े करो खुश रहो। Bye bye and take care.